हेलो दोस्तों, welcome to cook with Avinash. आज हम बनाएंगे चॉकलेट ग्लेस, जो कि हम घर पे बना सकते हैं। बहुत इजी रेसिपी है ये, और आपको वीडियो ये पसंद आएगा इसे ज़रूर लाइक शेयर और सब्सक्राइब करिएगा। यहाँ पे हमने वेट मशीन के ऊपर जो है हमारा एक बाउल रख दिया है प्लास्टिक का, क्योंकि आपको पता है बेकिंग में वेट प्रॉपर करना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे हम जो है डार्क चॉकलेट ले रहे हैं, जो कि मार्केट में मिलता है, 400 ग्राम के पैकेट वाला जो मिलता है वो आपको लेना है और आपको वेट करके ही यूज़ करना है जितना आपको ज़रूरी लगता है। तो जो यहाँ पे रेशो रहेगा दोस्तों वो तकरीबन टू इस टू वन का रेशो रहेगा। ये देखिए हमने यहाँ पे 200 ग्राम के आसपास चॉकलेट ली है और यहाँ पे हम ये जो 180 ग्राम एम एल का जो बाउल आता है मेजरिंग, उससे हम 45 जितना फुल होता है उतना हम ले लेंगे, मतलब अराउंड 120 एम एल के आसपास ले लेंगे। और यहाँ पे देखिए मैंने ये नॉर्मली जो हम क्रीम यूज़ करते हैं केक बनाने के लिए, आइसिंग क्रीम, उसको ले रहे हैं। आप इसकी जगह पे फ्रेश क्रीम का उपयोग कर सकते हैं। अगर आपके पास फ्रेश क्रीम भी नहीं मिले तो आप नॉर्मल जो full tone full cream milk आता है उसका भी यूज़ कर सकते हैं, उससे भी आपका ये चॉकलेट जो है गनाश अच्छा बन जाएगा। ये देखिए अब इसको हम नॉर्मली इसको एकदम लो फ्लेम के ऊपर पका लेंगे अच्छे से, जिससे कि ये थोड़ा हीट हो जाए। तो अगर आप अमूल की या किसी दूसरे ब्रांड की फ्रेश क्रीम ले रहे हैं तो उसे और ज़्यादा उसमें साइन आता है, आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं या फुल क्रीम मिल्क भी ले सकते हैं। तो आप अगर आपके पास दोनों नहीं है तो आप इस तरह से आपके पास जो आइसिंग क्रीम है उससे आप यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए अब मैं इसको छान ले रहा हूँ। तो क्या है कि ये आइसिंग क्रीम से बना रहे हैं हम, तो थोड़ा इसमें गुठलियाँ पड़ जाती हैं पकाने के बाद, तो इसको हम छान लेना है। इवन फ्रेश क्रीम भी आप रखें तो उसको भी आप छान लीजिए और इसको आप अच्छे से हमें क्लॉक वाइज जो है इसको फेंटना है और चॉकलेट हमारा गल जाएगा। हमें चॉकलेट गैस पे रख के फ्लेम पे नहीं पकाना है, उससे उसकी साइन ख़त्म हो जाएगी। हमें इसी तरह से करना है दोस्तों, जिससे कि जो हमारा गनाश बनेगा वो चॉकलेट गनाश वो काफ़ी ज़्यादा साइन नहीं रहेगा। तो ये पाँच से सात मिनट इसको अच्छे से फेंटना है क्लॉकवाइज और इसको धीरे धीरे पिघला देना है गर्म में ही। तो मैंने जैसा कि बताया आप मिल्क का उपयोग करिए, आप अमूल क्रीम या कोई दूसरी क्रीम का उपयोग करिए। हमें हमेशा फ़ैट वाली क्रीम ही लेनी है जिससे कि इसमें साइन आए। अगर आप नॉर्मल मिल्क ले रहे हैं तो आप ऊपर से जो अनसॉल्टेड जो बटर आता है उसका यूज़ कर सकते हैं। उसमें आप नॉर्मली आप एक कप दूध ले रहे हैं अगर, तो उसमें आपको दो टेबल स्पून अनसॉल्टेड अगर बटर है आपके पास तो आप you use करिए, उससे भी आपका गनाश में शाइनिंग आ जाएगी, जैसा कि बाहर केक शॉप में आप बेकरी शॉप में हमने देखा है उस तरह से। तभी इसे फेंटना काफ़ी इजी रेसिपी है। आप रेडीमेड जो गनाश आता है चॉकलेट गनाश आप वो लेते हैं, उससे सब फ्रेशली आप अपने घर पे बना सकते हैं।
यहाँ पे देखिए मैं cocoa powder डाल रहा हूँ, ये ऑप्शनल है, आप चाहिए तो आप डालिए, अदरवाइज़ आप इग्नोर कर सकते हैं। बट इससे क्या और चॉकलेटी फ्लेवर आता है केक को। अगर आपको और चॉकलेटी बनाना है, उसका जो गनाश को और ज़्यादा चॉकलेट इन्हांस करना है फ्लेवर, तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और इसके साथ ही आपको हल्का शुगर जो पाउडर आता है आप उसका यूज़ करिए। अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है, और आपको अगर मीठा कम पसंद है तो आप नॉर्मल भी यूज़ कर सकते हैं, कोई डालने की जरूरत नहीं, क्योंकि केक में भी शुगर ऑलरेडी रहता है। या आप शुगर सिरप केक में जो डालेंगे उसके बाद आप इसका यूज़ करेंगे तो मीठा प्रॉपर हो जाता है। ये देखिए, अब आप इसका साइन देखिए, तो कुछ इस तरह से हम गनाश का बना सकते हैं दोस्तों। बहुत ईजी रेसिपी, येट बहुत लोगों को नहीं पता है, इसके लिए मैं इसका वीडियो डाल रहा हूँ। और आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा दोस्तों, आपका सपोर्ट बहुत ज़रूरी है। अब हमें क्या करना है, इसे अभी छान लेना है छन्नी से, हल्का किसी से मस्त मैश करते हुए। क्या होगा, क्योंकि इसमें कुछ गुठलियाँ होंगी तो वो निकल जाएंगी, अगर आप छानेंगे नहीं तो ये जम जाएगा। और हर बार यूज़ करने के पहले आप इसको गर्म कर लीजिए।